नमस्कार सभी को। आज अपने time and speed का एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, Train पे बने जितने भी प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं उन सभी के प्रॉपर्टी के बारे में अपने बात करेंगे। जितने कॉन्सेप्ट बनते हैं, जितने फॉर्मूले को अपने को या जितनी लैंग्वेज में अपने सामने क्वेश्चन रखा जाता है, सभी को आपने आज ही एक ही दिन की क्लास में इसे कंप्लीट करेंगे और इस पे बने प्रश्नों की प्रैक्टिस अपने कल की क्लास में करेंगे। मतलब दो दिनों के अंदर अपने जो time and speed का जो Train का जो पॉइंट है उसे अपने कंप्लीट कर चुके होंगे। तो अपने शुरुआत करें उससे पहले अपने देखना होगा कि Train में ऐसा क्या विशेष है जो कि अपने को कहीं ना कहीं परेशान कर सकता है, या ऐसा विशेष जिसे समझना बहुत जरूरी है, जबकि अपनों ने समय दूरी चाल पे बने बेसिक क्वेश्चन सभी कर चुके हैं अपने पास में। तो पहली चीज़ तो ये कि अपने सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है अपने पास में। राजस्थान गवर्नमेंट की भर्तियों की बात करें या सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें, भले वो एसएससी का हो, बैंक का हो, रेलवे का हो या सीडीएस जैसे किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये आपका लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज की क्लास अपनी। तो शुरुआत करें उससे पहले अपने को जो छोटी सी बातें जो होना चाहिए जानकारी में, यदि नहीं है पहले से तो मैं थोड़ा सा बताना चाहूँ। देखो अपने पास में सामान्य तीन फॉर्मूले रहते हैं, हालांकि मैंने सारी बातें पिछली क्लास में बता दी, पर थोड़ा सा रिवाइज करेंगे ताकि आप पूरा अपडेट रहें अपनी इस क्लास को लेके। दूरी कैसे प्राप्त करते हैं, तो दूरी के लिए फॉर्मूला रहता है चाल इंटू समय। इसी प्रकार से अगर हम बात करें कि समय कैसे प्राप्त करते हैं, तो समय प्राप्त करने के लिए क्या होता है, दूरी बटे में चाल। और यहाँ की बात करें कि चाल क्या है, तो चाल के बराबर में क्या रहता है, दूरी बटे में समय। ये तीन सामान्य फॉर्मूले तो आप जानते ही हैं। एक विशेष बात का जो आज सबसे ज्यादा यूज करना है अपने को, चाल का परिवर्तन करना, क्योंकि आपके सामने ऐसा प्रश्न नहीं आएगा। सामान्यतः ऐसा नहीं पूछा जाता कि भी एक Train 180 किलोमीटर की दूरी तय करना है, 60 किलोमीटर प्रति घंटा की उसकी स्पीड है, तो बताइए कि कितना समय लगा। तो आप 180 में 60 का भाग देंगे और बोलेंगे 3 घंटे। ये नहीं होगा ऐसा आपने, क्योंकि Train पे बने क्वेश्चन होते हैं, वास्तव में Train के लंबाई का बहुत बड़ा रोल रहता है और विद्यार्थी यहीं पे उलझ के रह जाता है। इसलिए अपने लंबाई यानी आज दूरी का काम कैसे करना है, चाल हमें किस प्रकार से देखनी है, कैसे प्राप्त करनी है और किस किस प्रश्न में कौन सी चाल अपने सामने होती है, तो इस पे बात करेंगे। उससे आगे हम बढ़ते हैं। क्या देखिए एक चीज और, अपने को चाल के बारे में अगर आप जानकारी नहीं रखते तो ध्यान रखिएगा, चाल यदि किलोमीटर प्रति घंटा अपने को दे रखी है तो उसे मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए, मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए आप गुणा करेंगे किससे, पाँच बटे। लेकिन यदि चाल मीटर प्रति सेकंड आपको दे रखी है तो आपको चाल बदलने के लिए किलोमीटर प्रति घंटा में जाने के लिए क्या करना होगा, गुणा करना होगा किससे, अठारह बटे।
तो ये दो तीन सामान्य छोटी सी बातें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। अब अपने बात करते हैं कि कैसे प्रश्न आते हैं, किस प्रकार के लैंग्वेज आपके सामने रखी जाती है और उन पे बने प्रश्नों में कैसे दूरी प्राप्त करते हैं, कैसे चाल प्राप्त करते हैं और कैसे समय, क्योंकि इन तीन बातों के अलावा पूछने के लिए इस टॉपिक के अंदर कुछ है भी नहीं अपने पास में। या आपसे टाइम पूछा जाता है, या आपसे स्पीड पूछी जाती है, या आपसे डिस्टेंस पूछा जाता है। तो आते हैं इसी के क्रम में हम बात करते हैं। देखिए सबसे पहले एक सिचुएशन आती है, आपको मैंने अलग-अलग डायग्राम के माध्यम से बताने का प्रयास किया है और उन्हें समझना होगा अच्छे से। प्रत्येक डायग्राम एक नई प्रॉपर्टी एक शानदार तरीके से आपके सामने लेके आ रहा है और आपको इन बातों का ध्यान रखना है जो हम बताने जा रहे हैं। देखिए सबसे पहले क्या होता है कि कोई एक Train अगर किसी खंबे, मैं बात करूं कि अगर सिग्नल की बात करें, सिग्नल या किसी खंबे या किसी पेड़ या किसी खड़े व्यक्ति को, व्यक्ति का भी ध्यान रखना है, इस पे बनने वाले आगे बहुत सारे क्वेश्चन हैं। तो इनमें क्या विशेष बात है आप देखिए कि कोई पेड़ होगा, उस पेड़ की ऊंचाई आप देख सकते हैं, ऊंचाई आप बताते हैं, लेकिन सामान्यतः ये प्रश्न नहीं पूछा जाता कि पेड़ की चौड़ाई कितनी है। मतलब ये कह रहे हैं कि आपके सामने अगर कोई एक रनिंग करती हुई गतिमान अगर एक Train है, किसी एक ऐसे पॉइंट को पार कर रही है जिसकी चौड़ाई नगण्य है, मतलब उसकी चौड़ाई जीरो लेके चलते हैं आप। ऐसे केस में क्या करना है, और आपके Train के प्रत्येक पर्सन में आपको बस ध्यान रखना है दूरी का, चाल का और समय का। कैसे ध्यान रखना है ये प्रत्येक बातें मैं बताने जा रहा हूं। और आज के एक दिन के क्लास के बाद में ऐसा कभी आपको फील नहीं होगा कि Train वाले पर्सन हमसे हो नहीं रहे। जैसे मैंने अभी बताया क्या कि अगर कोई एक रनिंग करती हुई Train किसी एक ऐसे पॉइंट को पार करे जिसकी ऊंचाई तो है लेकिन चौड़ाई नगण्य है, उसके लिए सामान्य आपके प्रश्नों के लैंग्वेज में सिग्नल आता है, पेड़ आता है, खंबा आता है, व्यक्ति आता है। इस प्रकार से अगर किसी चीज को पार करें तो वहां दूरी का जो काम करता है वो सिर्फ और सिर्फ है Train की लंबाई का। Train की जो लंबाई होती है वही सिर्फ और सिर्फ आपका डिस्टेंस का काम करेगा, दूरी का काम करेगा। चाल आपके पास में देखेंगे, क्योंकि आपके पास में Train है तो Train की ही गति दी जाएगी और किसी की गति तो देना संभव नहीं है यहाँ पर। समय वो आपसे पूछ सकता है, तो चाल और समय में कोई कंफ्यूजन नहीं है। पहली चीज आपको ये बताना है और ये ध्यान रखना है कि अगर कोई Train किसी एक ऐसे पॉइंट को पार करे जो इसकी चौड़ाई नगण्य है, जीरो है, और उस समय अगर पार करती है तो वहां पे जो दूरी की वैल्यू है वो सदैव और सदैव वो होगी जो Train की लंबाई होगी। अब देखिए क्वेश्चन कैसे बन के आएगा, साथ साथ हम एक एक क्वेश्चन करते चलेंगे, फिर इसकी प्रैक्टिस अपने कल सभी करेंगे।
देखिए क्या कहता है, और एक आदत बना लो, Train पे बने प्रश्न में अगर आप छोटा सा डायग्राम यूज करने की आदत बना लेते हो, मैं ये नहीं कहता कि Train बनानी है आपको, आपको डायग्राम यूज करना चाहिए। और डायग्राम यूज करते समय ध्यान रखना है कि Train की लंबाई जो होती है वो उसके ऊपर लिखा करो और उसकी गति होती है वो नीचे लिखा करो। देखिए एक क्वेश्चन आया अपने पास में क्या कि एक Train है, एक Train 160 मीटर लंबाई की है, एक Train 160 मीटर लंबाई की है जिसकी गति बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से वो चल रही है। एक Train जो है वो 160 मीटर लंबाई की है और बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। वो रास्ते में आने वाले यदि किसी एक सिग्नल को या पेड़ को या खंबे को, एक व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी, ये आपसे पूछा गया और आपको ज्ञात करना है क्या टाइम यानी समय आपसे पूछा। तो देखो इस प्रश्न में साफ साफ आपको गति तो दे ही रखी है, चाल कितनी देर की आपको बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। और हमने अभी बताया था कि ऐसे पर्सन में जो दूरी की वैल्यू होती है, दूरी सदैव वो है जो Train की लंबाई है। तो Train की लंबाई आपके पास में कितनी है, आप देखेंगे Train की लंबाई 160 मीटर है, तो ये हुआ 160 मीटर। इसमें नहीं कहा जाता कि व्यक्ति कितना चौड़ा है, पेड़ कितनी चौड़ाई का है, खंबा कितनी चौड़ाई का है, कभी नहीं मेंशन किया जाता, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखो दूरी कितनी प्राप्त होगी, 160 मीटर। कैसे पता चला कि जी ऐसे पर्सन में जो दूरी होती है वो Train की लंबाई होती है। चाल कितनी देर की है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा देर की है। पूछा आपसे क्या है समय, समय का फॉर्मूला क्या जानते हैं कि जी समय बराबर में होता है दूरी बटे चाल। लेकिन क्योंकि आपको ध्यान होना चाहिए कि आपकी दूरी यदि मीटर में है और चाल आपकी किलोमीटर प्रति घंटा में है तो समय वाला फॉर्मूला सीधा सीधा काम है नहीं करेगा। उस केस में अपनी चाल को बदले और चाल को बदलेंगे तो किलोमीटर प्रति घंटा के चाल को मीटर प्रति सेकंड ले जाने के लिए आप किससे गुणा करेंगे, पांच बटे अठारह से। अठारह से कट गया चार और चार पांच कितना हो गया, बीस मीटर प्रति सेकंड। तो जो आपकी Train की जो गति है वो बेहतर यूज ना करके आपको कितना करना पड़ेगा, बीस मीटर प्रति सेकंड, बीस मीटर प्रति सेकंड। अब आपसे क्या पूछा है, समय। समय बताने का फॉर्मूला क्या होता है कि जी दूरी बटे में चाल। अब देखिए दूरी भी मीटर में है, चाल भी मीटर प्रति सेकंड में है, तो 160 में 20 का भाग दिया, रिजल्ट प्राप्त हो गया कितना कि जी वो उससे पार कर जाएगी कितने समय में, आठ सेकंड। आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्या समझ में आना चाहिए और क्या ध्यान में रखना चाहिए, मैं रिपीट करने जा रहा हूँ। तो एक छोटी सी बात है, अगर आप नोट डाउन करें तो नोट डाउन करें, नहीं तो इसको याददाश्त में रखें। और मैं फिर से पूरी लाइन बोल रहा हूँ कि यदि कोई एक Train किसी पेड़, खंबे, सिग्नल या किसी खड़े व्यक्ति को यदि पार करती है तो उस समय जो दूरी की वैल्यू होती है वो सिर्फ और सिर्फ होती है Train की लंबाई। जितनी Train की लंबाई होगी वो दूरी का काम करेगा। दूरी आपके पास में मीटर में दी जाएगी सामान्य, क्योंकि Train किलोमीटर में नहीं होगी। उस केस के अंदर आपकी चाल भी मीटर प्रति सेकंड होना चाहिए और जब दूरी और चाल अपने को दोनों प्राप्त होंगे तो आप समय का मान प्राप्त कर सकते हैं। Property number first, rule number first आपके सामने हुआ। उम्मीद है बात समझ में आई है अपने को। चलिए आगे बढ़ते हैं सेकंड रूल पे। अपने सेकंड रूल में क्या रहता है कि अब की बार जो एक Train है वो Train किसी एक व्यक्ति को पार नहीं करेगी, तो किसे पार करेगी वो देखिएगा। या तो वो एक प्लेटफॉर्म, जैसे अपने पास में प्लेटफॉर्म है ये अपने पास में, या तो वो किसी प्लेटफॉर्म को पार करेगी, या वो किसी नदी को पार करेगी, या वो किसी सुरंग को पार करेगी, या वो किसी पहाड़ को पार करेगी, और या वो किसी पुल को पार करेगी। अगर कोई एक Train किसी नदी, पुल, सुरंग, पहाड़, स्टेशन इत्यादि को यदि पार करती है तो वहां पर ध्यान रखना है कि दूरी की जो वैल्यू होती है, वो जो दूरी की वैल्यू होती है वो आपके पास में क्या होगा कि Train की लंबाई के साथ साथ, Train की लंबाई के साथ साथ आपको इन सभी की जिसकी भी लंबाई देता है वो जोड़ना है। तो अगर उसने प्लेटफॉर्म की चौड़ाई दी है तो प्लेटफॉर्म को जोड़ेंगे, अगर उसने नदी की चौड़ाई दी है तो नदी की चौड़ाई को जोड़ेंगे, यदि उसने सुरंग बताई है तो सुरंग के लंबाई को आप जोड़ेंगे। तो क्या कहते हैं कि यदि कोई एक Train किसी एक ऐसी जगह को पार करे जिसकी बहुत चौड़ाई है या लंबाई कह सकते हैं आप उसको, अगर दी गई है तो ऐसे पर्सन में जो दूरी होती है वो अकेले Train की लंबाई नहीं होती, उसके अंदर उनके लंबाई का भी जोड़ करना है जो कि आपको दिया गया होता है। देखो आंकड़ों के साथ और अच्छे से समझ पाएंगे। वही तीन फॉर्मूले हैं Train के प्रश्नों में। बड़ी विशेष जो बात यह है कि आपको बस आपको सही आंकड़े से Train की या सही दूरी प्राप्त हो जाए और सही चाल प्राप्त हो जाए, दो ही चीजें ऐसी है जो बार बार रोकती है। और मैं पूरा प्रयास करूंगा आज के दिन के अंदर कि डायग्राम के साथ सारी चीजें समझाऊं ताकि आपको कभी कोई कंफ्यूजन आए ही ना। तो देखिए क्या कहते हैं, इस पे प्रश्न आया कैसे। क्वेश्चन ये कहता है कि एक Train है, उस Train की लंबाई 140 मीटर, एक Train की लंबाई 140 मीटर, तो 200 मीटर लंबे 200 मीटर लंबे किसी प्लेटफॉर्म को पार कर रही है। एक Train 140 मीटर लंबाई की है जो 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार कर रही है, और Train की जो गति है वो Train की जो गति है वो अपने पास में 144 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड।
Train जो है वो कितना, 144 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। तो हमें बताना है कि वो ट्रेन उस प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार करेगी। वो ट्रेन उस प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार करेगी, इसका मतलब आपसे क्या पूछा जा रहा है, समय पूछा जा रहा है। समय का फॉर्मूला क्या जानते हैं कि जी दूरी बटे चाल होती है अपने पास में। अब बताओ जी अपने पर्सन में दूरी कितनी, तो ये देखने के लिए जैसे मैंने अभी बताया था कि ऐसे पर्सन में जो दूरी होती है, तो दूरी के लिए सबसे पहले मैं यहीं पे लिख रहा हूँ, दूरी निकालते हैं पास में। तो दूरी के लिए आपको क्या चाहिए कि दूरी के लिए एक तो ट्रेन की लंबाई कितनी है, 140 है, और प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है, 200 है। तो दूरी टोटल मिलाकर कितनी होगी, 340 मीटर। हमेशा और हमेशा जोड़ना है। अब आप अच्छे से जानते कि इस कंडीशन के अंदर स्टेशन तो है जो गति तो करेगा नहीं, वो तो रुका हुआ है। अच्छा, इस केस में एक और भी चीज आ सकती है, तो हम आगे पढ़ेंगे, चलो उसको छोड़िए, अभी कंफ्यूज हो जाएंगे। ट्रेन, एक दूसरी ट्रेन भी आएगी अपने पास, लेकिन उसे आगे पढ़ेंगे। फिलहाल आपने क्या देखा कि ऐसे पर्सन में आपकी जो दूरी का काम करता है वो ट्रेन के लंबाई और आपको स्टेशन, सुरंग, पहाड़, पुल जो भी दिया उसके लंबाई का जोड़ कर दो तो दूरी का काम करेगा। और दूरी हमारे पास में किस में है, मीटर के अंदर है। दूरी मीटर में है तो चाल भी किस में चाहिए, मीटर प्रति सेकंड में चाहिए। इसके लिए आप इसको क्या करते हैं, पाँच बटे अठारह से गुणा कर देते हैं। पाँच बटे अठारह से गुणा करते हैं तो ये अठारह पे कट जाएगा, कितने पे कटेगा अपने पास में, आठ पे कटेगा। अठारह आठे और आठ पंजे कितना हो गया अपने पास में, चालीस मीटर प्रति सेकंड। तो आपकी जो स्पीड है, जो आपकी चाल है, वो आपको प्राप्त होगी कितनी, चालीस मीटर प्रति सेकंड। और आपको दूरी कितनी प्राप्त हो चुकी है, दूरी प्राप्त होगी 340 मीटर। पूछा आपसे क्या है, समय। समय का फॉर्मूला क्या होता है, दूरी बटे चाल। तो दूरी कितनी है, 340, और स्पीड कितनी है आपके पास में, 40। तो ये जीरो से जीरो कट गया, चौंतीस का आधा सत्रह, चौंतीस का आधा सत्रह, सत्रह का आधा कितना हो गया अपने पास, साढ़े आठ है सेकेंड में। आपका क्वेश्चन दोबारा से समझिएगा, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि यदि कोई ट्रेन किसी, और आप जैसे मैंने कहा पहला रूल लिखा था वैसा ही सेकंड अगर आप लिख रहे हो तो नोट डाउन करेंगे कि यदि कोई ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म, किसी पुल, नदी या सुरंग या पहाड़ को पार करे तो ऐसे पर्सन में जो दूरी की वैल्यू होती है वो ट्रेन की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों का जोड़ होता है। जैसे आप दोनों का जोड़ करते हैं तो आपको एक दूरी प्राप्त हो जाती है। और चाल अगर आपको किलोमीटर में दी है तो उसे मीटर प्रति सेकंड में लाना पड़ेगा, क्योंकि ट्रेन की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई किलोमीटर में ना होकर मीटर में ही रहती है सामान्यतः। तो चाल आपने मीटर प्रति सेकंड में लेके आ गए, दूरी आपने दोनों का जोड़ कर दिया। तो आपसे समय पूछा था, समय बताने के लिए दूरी बटे में चाल अपने पास में, और 340 में आपने 40 का भाग दिया तो मान प्राप्त हुआ साढ़े आठ सेकंड। क्वेश्चन नंबर सेकंड।
पहला और रूल नंबर दूसरा। समझ में आया अपने को कि Train अगर किसी ऐसे पॉइंट को, सिंगल पॉइंट को पार करे जिसकी चौड़ाई नहीं होती, या Train किसी ऐसे पॉइंट को पार करे या ऐसी जगह को पार करे जिसकी चौड़ाई या लंबाई होती है, तो आपको क्या करना है, दोनों में बस दूरी का ध्यान रखना। चलिए ये हुआ रूल नंबर अपना सेकंड। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने पास में रूल नंबर थ्री। ध्यान से देखिए, सबको मैं अलग अलग दोबारा से एक्सप्लेन करूंगा, एक बार डायग्राम देखिए। देखो क्या होता है, दो Train की बात आ जाती है कि अगर एक Train किसी दूसरी Train को पार करे तो उस केस में क्या होगा। यहाँ बहुत संभलने की जरूरत है, क्योंकि यहाँ पर दूरी के मान में भी परिवर्तन होगा, या दूरी को भी सही आंकड़े में रूप में रखना है और चाल को भी रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ उलझ कर रह जाएंगे अगर अपनों ने थोड़ा सा ध्यान नहीं रखा। तो देखिए क्या होगा कि आपने कहा कि दो Train ऐसी हो जो दोनों चल रही है और दोनों एक ही दिशा में चल रही है, तो ये हमारा पहला रूल हुआ कि अगर दोनों Train एक दिशा में चले तो क्या केस बनेगा अपने पास में, ये हमारा पहला। लेकिन आपने कहा कि अगर वो दोनों Train एक दूसरे के आमने सामने हो तो ये हमारा दूसरा केस बना। या तो दोनों Train एक ही दिशा में चल रही हो, एक लोकल वाली Train चल रही है और एक एक्सप्रेस Train आती है अपने पास, और आप देखते हैं कि लोकल वाली Train को बराबर पटरी पे चलने वाली Train, वो एक्सप्रेस Train उसको पार करके निकल जाती है। लेकिन आप अच्छे से जानते हैं कि पीछे आने वाली Train आगे चलने वाली Train को केवल और केवल तभी पार करेगी जब उसकी स्पीड पीछे वाले की आगे वाले से ज्यादा होगी, तो वो पार करेगी। तो पार करने पे क्वेश्चन बनेगा अपने सामने। दूसरा केस क्या होता है कि दोनों आमने सामने, एक Train आ रही है और एक जा रही है। क्रॉसिंग पे आप कितनी बार नोटिस करते हैं कि Train एक दूसरे को पार करती है अपने पास में। और तीसरा ये भी देखा होगा आपने कि कभी कभार के छोटे स्टेशन पर एक Train खड़ी है और दूसरी जो Train है वो उसको क्या कर जाती है, पार कर जाती है। तो सामान्य ये तीन चीजें अपने सामने आती हैं। दो Train को लेके तीन ही कंडीशन होती है, तीन चीजें बनती है। या तो दोनों Train एक दिशा में, या दोनों Train एक दूसरे के आमने सामने, या एक Train रुकी है और दूसरी उसको पार कर रही है। अब इन तीनों के केस को कैसे करना है, तो हम क्रम से ये जो दे रखा है अपने पास में इनको सब अलग अलग पढ़ेंगे। ये पहला केस है हमारा, ये दूसरा केस है और ये हम तीसरा। तीनों पे आंकड़ों के साथ अपने शुरुआत करते हैं। आइए अपने पहले केस, जब दोनों Train एक ही दिशा में हो तो उस केस में क्या करना है अपने को, ये देखते हैं अपने पास में। और इस प्रकार का क्वेश्चन आए तो हमें क्या करना है, तो सबसे पहले देखिए क्वेश्चन क्या बनेगा, कैसे बनेगा, पहले वो देखिए। क्वेश्चन ये कहता है कि एक Train, दोनों के लंबाई अलग अलग है, ध्यान से, एक Train है जिसके लंबाई 120 मीटर, एक Train जिसके लंबाई 120 मीटर, इसकी गति है वो तो अपने पास में 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल। एक Train जो है उसके लंबाई 120 मीटर है, 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। पीछे से आने वाली एक Train जिसकी लंबाई 200 मीटर है और उसकी जो स्पीड है वो 72 किलोमीटर प्रति घंटा या 90 किलोमीटर प्रति की स्पीड है वो 90 किलोमीटर प्रति। तो पहली चीज बताइए, ये हमारी Train ए, ये हमारी Train, क्या बी Train ए को पार करेगी? आप बोलेंगे बिल्कुल करेगी जी। क्यों करेगी? क्योंकि क्या वो पीछे से आ रही है, उसकी स्पीड भी ज्यादा है अपने पास में। बिल्कुल ठीक बात है। उसके तुरंत पीछे वो उसको कितने समय में पार करेगी हमसे पूछे। आंकड़े समझ में नहीं आए, रिपीट करने जा रहा हूँ। एक Train 120 मीटर की लंबाई 36 की स्पीड है, दूसरे की लंबाई 200 मीटर, स्पीड कितनी है 90 किलोमीटर। तो हमें बताना है कि दूसरी Train ए को कितने समय में पार करेगी, हमारी बी Train हमारी ए Train को कितने समय में पार करेगी, इसका हमें क्या बताना है, समय बताना। तो चलते क्वेश्चन करते हैं। अब अपने पास में ध्यान रखना है, ऐसे पर्सन, ऐसे क्वेश्चन जिसमें दो Train दी जाए, ध्यान से सुनिएगा, तीसरा पॉइंट चल रहा है अपने पास में, और इसमें दूरी के लिए भी लिखोगे और चाल के लिए भी लिखोगे आप। दूरी के लिए आप ये कहते हैं, एक ऐसा पर्सन जिसमें दो Train का जिक्र किया जाता है, उससे फर्क नहीं पड़ता कि दोनों Train आमने सामने है, या उससे भी फर्क नहीं पड़ता कि दोनों Train एक दिशा में है, या उससे भी फर्क नहीं पड़ता कि एक Train चल रही है और एक रुक रही है। यदि दो Train पे बना प्रश्न आपका आ जाता है तो ऐसे बने प्रश्न में दूरी का काम सदैव और सदैव दोनों Train की लंबाइयों का जोड़ करते हैं। अगर आपसे दूरी पूछी है तो आप Train ए और Train बी के लंबाई का जोड़ करेंगे। दूरी क्या हो गया आपके पास में, हमेशा और हमेशा, किस केस में, कि जी सभी केस में, भले वो Train आमने सामने हो, भले एक दिशा में हो, भले एक रुके दूसरी चले, दूरी के लिए तो साफ सुथरा सा काम है कि ऐसे पर्सन में दूरी का काम सदैव कौन करेगा कि दोनों Train के लंबाई का जोड़ करना है अपने पास में। ये तो हुआ दूरी को लेके। अच्छा, चाल के बारे में आपने पिछला समय दूरी चाल पर बने अलग अलग तरह के 5 दिनों से क्वेश्चन करते आ रहे थे और उसमें सीखा था चाल दो प्रकार की, एक सापेक्ष और एक अपेक्षित। यदि दो गति आमने सामने है, किसकी है इससे फर्क नहीं पड़ता, एक किसकी है दूसरी किसकी, उससे नहीं फर्क पड़ता। यदि दोनों गति एक दूसरे के आमने सामने है तो हमेशा दोनों की गति जोड़ोगे, और यदि दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं, दोनों एक दिशा में जा रहे हैं तो उसको अपेक्षित चाल कहते हैं। इसका मतलब दोनों की चाल का अंतर करना है, बात सिर्फ इतनी सी है। अब मुझे बताइए कि दोनों एक दिशा में जा रहे हैं, चोर पुलिस वाला क्वेश्चन याद है कि नहीं आपने किया था? दोनों एक दिशा में जा रहे हैं, इसका मतलब चाल का जो होगा ऐसे पर्सन में वो क्या करना है, दोनों की गति का अंतर।
दोनों की गति का अंतर करना, बस इतना करती है आपका क्वेश्चन खत्म होगा। आंकड़े इतने आसान होंगे कि कभी क्वेश्चन आपका गलत हो ही नहीं सकता। देखिए अब आइए, अगर आंकड़ों को सही लिख गया तो, तो मुझे बताइए दिए गए प्रश्न में दूरी कितनी है। आप कहोगे कि जी दूरी तो हमेशा हम जोड़ते हैं, तो जोड़ो फिर। एक Train की लंबाई 120 है और एक Train की लंबाई 200 है, तो टोटल कितना हो गया, दूरी का काम करेगा 320। ये पहला काम हुआ। चाल बताओ, तो चाल के लिए आपने कहा कि जी दोनों एक दिशा में है तो हम चाल घटाएंगे और दोनों आमने सामने है तो जोड़ेंगे, बात सिर्फ इतनी सी है। तो घटाओ भाई, बड़ी वाली चाल 90 है, तेज वाली, और धीरे वाली चाल 36 है अपने पास में। इसे हल करते हैं अपने पास में, ये प्राप्त हो गया कितना अपने पास में, चौपन किलोमीटर प्रति घंटा, चौपन किलोमीटर प्रति घंटा अपने पास में। तो अब मुझे बताइए कि चाल आपकी किलोमीटर प्रति घंटा में, दूरी आपकी मीटर में है, तो इसको बदलना है कि नहीं बदलना? आप इसको मीटर प्रति सेकंड में लेके आओ। चौपन किलोमीटर को मीटर प्रति सेकंड में लाएंगे तो आप चौपन का गुणा किससे करेंगे, पांच बटे अठारह से करेंगे। अठारह छत्तीस अठारह तिया चौपन, तीन पे तो तीन से गुणा किया कितना आ गया, पंद्रह मीटर प्रति सेकंड, पंद्रह मीटर प्रति सेकंड प्राप्त हो गया। अब आपसे क्या पूछा था कि जी दूसरी Train पहली Train को कितने समय में पार करेगी, आपसे समय पूछा जा रहा था। समय बताने का फॉर्मूला क्या होता है, दूरी बटे चाल। दूरी कितनी प्राप्त हुई, क्या जी 320। चाल कितनी प्राप्त हुई, तो 15 प्राप्त हुई। अब इसे हल कर देते हैं, 5 से काट दिया तो ये हो गया चौसठ और 5 से काट दिया तो ये हो गया 3। अब अपने पास में इक्कीस तिया तिरसठ होता है क्या, इक्कीस से ही एक बटे तीन, समय लगा कितना सेकेंड। आपका क्वेश्चन, जब एक Train और दूसरी Train दोनों एक ही दिशा में हैं, उस केस के अंदर अगर ये पूछ ले कि दोनों Train एक दूसरे को कितने समय में पार करेगी, तो ये बताने के लिए आपको ध्यान रखना है कि ऐसे पर्सन में जो दूरी होती है वो दोनों Train के लंबाइयों का जोड़ होता है, और अगर एक दिशा में गति है तो दोनों की चाल घटाना होता है। और आप अपना समय का फॉर्मूला लगाइए। आपके तीसरे कंडीशन का पार्ट नंबर फर्स्ट किया जब दोनों एक दिशा में है। लेकिन आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़कर आप ये करें कि अगर दोनों Train अगर दोनों Train है आमने सामने हो तो उस केस में क्या होगा। आते हैं इस क्वेश्चन को भी करके देख लेते हैं पास में। आइए इस क्वेश्चन में कहता है, देखिए दोनों आंकड़े लेके चलते हैं। एक Train की लंबाई, एक Train की लंबाई 180 मीटर है और इसकी स्पीड जो है वो चौपन किलोमीटर प्रति घंटा है। Train की लंबाई कितनी बताई, 180 मीटर, स्पीड कितनी बताई, चौपन किलोमीटर प्रति घंटा। सामने से दूसरी, सामने से सेम पटरी पे नहीं आ रही, अलग पटरी पे है। उस Train की लंबाई जो है वो 120 मीटर और उसकी जो गति है वो 36 किलोमीटर प्रति घंटा।
और आपसे पूछा गया, अब बताइए कि हमारी ये ट्रेन ए और हमारी ये ट्रेन बी दोनों एक दूसरे को कितने समय में पार करेगी। तो ट्रेन ए और ट्रेन बी दोनों एक दूसरे को कितने समय में पार करेगी, ये आपसे पूछा। अब आइए, चीजें वही दो चीजें अपने पास में। क्या मैंने अभी बताया था कि जब दो ट्रेन का जिक्र हो जाए, एक और दो, दूसरी दो ट्रेन का नाम आ जाए, तो फिर वो दोनों भले कैसी भी हो, आपको दूरी बताने के लिए दोनों के लंबाइयों का जोड़ करना ही पड़ेगा। तो दूरी बताने के लिए आप दोनों के लंबाई जोड़ेंगे, 180 प्लस 120, तो रिजल्ट कितना हो गया, दूरी हो गई 300 मीटर। अब आ जाओ चाल पे। चाल के बारे में आपने क्या कहा, चाल के बारे में आपने क्या बताया, आपने ये बताया कि चाल बताने के लिए हमें क्या करना चाहिए कि जी अगर वो दोनों गति एक ही दिशा में चलें तो घटा देंगे, और अगर वो आमने सामने हो तो हम चाल को जोड़ देंगे। तो आप बताइए जोड़ना है कि घटाना है, कि वो इधर से चौपन आ रहा है, ये इधर से छत्तीस जा रहा है, आमने सामने गति हमेशा जोड़ी जाती है, मैं बहुत दिनों से लगातार बोल रहा हूं, तो आपको जोड़ना है चौपन प्लस छत्तीस तो बराबर कितना हो गया, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। पर क्योंकि हमारे पास दूरी है वो किस में है, मीटर में है, और चाल किस में, किलोमीटर, तो इसको मीटर में बदल दीजिए। तो नब्बे का गुणा हम किससे करेंगे, पांच बटे अठारह से, तो रिजल्ट प्राप्त होगा पच्चीस मीटर प्रति सेकंड, पच्चीस मीटर प्रति सेकंड। दूरी कितनी है कि जी तीन सौ मीटर, कैसे प्राप्त हुई कि जी दोनों के लंबाई जोड़ दी हमने। अच्छा चाल कैसे प्राप्त हुई कि जी आमने सामने थी तो दोनों की चाल जोड़ दी हमने। अब अपने पास में क्या बताना है, समय बताना है। समय का फॉर्मूला क्या होता है, चाल इंटू सॉरी दूरी बटे समय। दूरी कितना है तीन सौ और चाल कितनी है पच्चीस, पच्चीस से देखो पूरा पूरा कट जाएगा, अपने पास में कितना बारह पे। यही बताना है समय, समय प्राप्त हुआ बारह सेकेंड। आपका question number second type number third के अंदर जब दो ट्रेन एक दूसरे के आमने सामने हैं। तो उम्मीद है कि बात आपको समझ में आ रही है बड़े अच्छे से, बिना किसी टाइम वेस्ट के अपने सीधे पॉइंट टू पॉइंट बताते जा रहे हैं और इन चीज़ों को नोट करते चलिएगा। कोशिश मैं ये करूंगा कि ये जो पीडीएफ है अभी जो अपना वर्क करें, ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर भी उपलब्ध करवा दूंगा, लेकिन आप अपना जो वर्क है वो वीडियो के माध्यम से अच्छे से समझने का प्रयास करें, क्योंकि चीज़ों को देखेंगे, समझेंगे, सुनेंगे तब ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा, ना कि खाली देखने से। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन। अब क्या होगा जी, आपने कहा कि तीसरे टाइप में तीन शर्तें होती है, एक तो ट्रेन एक दिशा में जाए, एक आमने सामने, एक रुकी हो तो क्या करना है। आ जाते हैं उस पर भी बात कर लेते हैं अपने पास में। जब दोनों ट्रेन में से एक गति करी और एक रुकी हो तो उस केस में अपने क्या करना है।
आइए पहले ही देखते हैं। पहली जो Train जो गति कर रही है, ये चल रही है भाई, ध्यान रखना, ये Train चल रही है, मैंने लिखा भी है रनिंग। इस Train की लंबाई है 200 मीटर, इसकी स्पीड जो है बेहतर किलोमीटर प्रति घंटा, इसकी स्पीड जो है वो बेहतर किलोमीटर प्रति घंटा है। दूसरी एक Train जो रुकी हुई है, उस Train की लंबाई 150 मीटर है। तो रुकी Train को ये गति करने वाली Train अगर पार करे तो कितना समय लेगी? एक Train रुकी हुई है, एक गति कर रही है, लंबाई दोनों को दी, पर जो रुकी हुई है उसकी चाल देगा क्या? कि जी चाल होएगी कहाँ, वो चल ही नहीं रही, तो चाल तो केवल एक ही मिलेगी अपने पास में। ऐसे पर्सन में वो रनिंग करने वाली Train खड़ी Train को कितने समय में पार करेगी, ये आपसे पूछा जाता है। तो इसके लिए आपको क्या प्राप्त करना है? समय। समय प्राप्त करने से पहले आपके पास दूरी और चाल होना चाहिए। तो बताओ जी इस पर्सन में दूरी कितनी है, डिस्टेंस कितनी है? आप क्या जानते हैं कि जी ऐसा पर्सन जब आता है तो दूरी बताने के लिए क्या करना होता है, हमने तो दोनों Train की लंबाई जोड़ना ही सीखा है, जोड़ दो बिना सोचे समझे। तो जोड़ेंगे तो आपका एक मान प्राप्त होगा 200 और एक प्राप्त होगा 150, तो टोटल हो गया कितना, 350 मीटर अपने पास। दोनों Train की जो लंबाई है कितनी, एक 200 की एक 150 की, तो आपके पास दूरी प्राप्त होगी कितनी, 350, क्योंकि आपने कहा था कि जब दो Train होंगी तो लंबाई हमें जोड़ना है, क्या प्राप्त करने के लिए, दूरी प्राप्त करने के लिए। और आगे बढ़िए, चाल के बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं है, क्यों? क्योंकि चाल एक ही Train की है, एक तो रुकी हुई है, तो रुकी चल रही है, उसकी स्पीड कितनी है, 72 किलोमीटर प्रति घंटा है। अब 72 किलोमीटर प्रति घंटा है तो उसको मीटर प्रति सेकंड में तो लाना पड़ेगा, और मीटर प्रति सेकंड में लाएंगे तो आप इसको किससे गुणा करेंगे, पाँच बटे अठारह से, रिजल्ट आ जाएगा कितना, 20 मीटर प्रति सेकंड, 20 मीटर प्रति सेकंड अपने पास में। तो आपकी जो चाल प्राप्त हुई है, आपकी जो चाल प्राप्त हुई है वो कितनी प्राप्त होगी जी, आपको प्राप्त होगी 20 मीटर प्रति सेकंड। अब आपसे क्या पूछा, समय, समय बता देते हैं। समय का फॉर्मूला क्या होता है, दूरी बटे चाल। दूरी तो है 350, चाल कितनी है 20, 35 का आधा किया 17.5 सेकंड का समय लगेगा, वो उसे पार कर जाएगी। एक रनिंग Train एक खड़ी Train को अगर पार करे तो उसमें समय बताना हो तो दूरी का काम करती है दोनों ट्रेनों की लंबाई, लेकिन गति तो केवल एक ही Train की होगी, इसलिए एक ही Train की गति उठाएंगे, दूसरे का तो कोई रोल नहीं है अपने पास में। और समय बताने के लिए वही दूरी बटे चाल। और आपने देखा अब तक के अपने तीसरा भाग पूरा कर चुके हैं, किसी भी एक ऐसे सिंगल पर्सन नहीं आए जिसमें आंकड़े खतरनाक होंगे। ये मैं बना रहा हूं तब भी, और अपने सीट में या प्रैक्टिस में आएंगे या एग्जाम में आएंगे तब भी मुश्किल नहीं होती। केवल और केवल आपको ऐसे प्रश्नों के अंदर, Train वाले प्रश्नों में जो दूरी और चाल को समझ गया वो प्रश्न कभी गलत करेगा भी नहीं और होगा भी नहीं।
आइए आगे बढ़ते हैं। ये तो हमारी तीसरी शर्तें हुई जब दो Train अपने सामने हो। आइए आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है, चौथी प्रॉपर्टी, चौथा नियम अपने पास में क्या आ जाता है। चौथा नियम अपने पास में कि जब एक Train किसी एक रनिंग करते व्यक्ति को, दौड़ते व्यक्ति को पार करे या सामने से आते या चलते हुए, देखो व्यक्ति चल भी रहा है दौड़ भी रहा है उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक Train अगर रनिंग करने वाले या चलते हुए किसी व्यक्ति को पार करे तो दो परिस्थिति होगी, या तो वो Train के बराबर में, Train के पटरी पर तो नहीं आएगा क्योंकि इससे उसका नुकसान हो जाएगा, Train की दूसरी पटरी पर या Train के समांतर वो या तो सामने से भागता हुआ आ रहा है या वो Train की दिशा में भाग रहा है, पर क्योंकि व्यक्ति की स्पीड Train से ज़्यादा नहीं होगी इसलिए वो सामान्यतः क्या होगी, Train उस व्यक्ति को पार करेगी। लेकिन व्यक्ति Train को पार करे या Train व्यक्ति को पार करे उससे भी फर्क नहीं पड़ता। ऐसे पर्सन में क्या करना है ध्यान से देखिए, दो ही चीजें होती हैं, या तो व्यक्ति Train की दिशा में, जिस तरफ Train चल रही है उसी तरफ व्यक्ति चल रहा है, या क्या होगा कि जिस तरफ Train चल रही है उसके सामने से व्यक्ति आ रहा है। अब आप कहोगे जी व्यक्ति खड़ा हुआ हुआ तो चला ही नहीं, खड़ा है तो क्या करेंगे, तो भाई उसके लिए तो कुछ करना ही नहीं है क्योंकि वो तो आपका टाइप नंबर फर्स्ट हो गया। जब व्यक्ति गति करेगा ही नहीं तो टाइप नंबर फर्स्ट है आपके पास में, और गति करेगा तो दो बातें, या तो वो Train की दिशा में चलेगा या Train के सामने आएगा। तो ऐसे पर्सन को क्या करना है ध्यान से देखिए। पहली चीज तो व्यक्ति के किसी प्रकार से कोई जो है, व्यक्ति की किसी भी प्रकार से कोई चौड़ाई नहीं, व्यक्ति की सिर्फ और सिर्फ ऊंचाई है, इसलिए दूरी में कोई कंफ्यूजन नहीं। दूरी सिर्फ और सिर्फ यहां पर क्या होगा, दूरी तो सिर्फ और सिर्फ क्या होगी, Train की लंबाई। दूरी को लेके कोई झोल नहीं होना चाहिए आपके मन में। क्यों? क्योंकि जी Train की तो लंबाई होगी, व्यक्ति की लंबाई तो होती नहीं है, वो तो ऊंचाई होती है उसके अपने पास में, यानी चौड़ाई नहीं होती, चौड़ाई नगण्य मानी जाती है। और ये अपने पहले पॉइंट में कहा था कि अगर कोई व्यक्ति हो, पेड़ हो, सिग्नल हो, पोल हो, ऐसा कुछ भी आ जाए तो आप सिर्फ Train के लंबाई को दूरी में काउंट करेंगे। ये पहला हुआ। दूसरा, चाल में भी कोई कंफ्यूजन नहीं है। क्यों नहीं है उसका कारण देखो, अगर इसकी गति ए है, इसकी गति बी है, और यहां पर भी गति इसकी ए है और यहां पर भी गति बी है, तो क्या आपने नहीं समझा अच्छे से कि दोनों गति एक ही दिशा में है, तो दोनों गति एक ही दिशा में है तो उस केस के अंदर आप क्या करेंगे, दोनों के चाल को घटा देंगे, एक में से दूसरी चाल नहीं घटाएंगे क्या, क्योंकि एक ही दिशा में होते तो अंतर ही तो करना है, आपने बताया था। और आमने सामने हो उस केस में क्या करना है, दोनों की चाल जोड़ देना है। बस जी इतना करते ही आपका क्वेश्चन खत्म।
एक में चाल को जोड़ना है और एक में चाल को घटाना है, इतना सा ध्यान रखना है। अगर दोनों गति आमने सामने तो जोड़ दो, एक ही दिशा में है तो घटा दो, दूरी में कोई कंफ्यूजन नहीं, क्योंकि व्यक्ति कैसा भी हो, वो खड़ा है या रनिंग कर रहा है, रनिंग के दो रास्ते, या वो Train की दिशा में जा रहा है या Train के सामने है, उस केस में भी व्यक्ति की लंबाई चौड़ाई का कोई यूज नहीं है। दूरी सिर्फ और सिर्फ क्या होती है, Train की लंबाई होती है। बस ये दो बातें ध्यान रखना है। तो दूरी क्या होगा, सिर्फ Train की लंबाई। चाल क्या होगी, क्या एक दिशा में है तो घटा देंगे, आमने सामने है तो जोड़ देंगे। आइए दोनों पे एक एक क्वेश्चन और देख लेते हैं अपने पास में। आइए पहला क्वेश्चन लेके चलते हैं अपने पास में। पहला क्वेश्चन ये कह रहे हैं कि एक Train जिसके लंबाई 240 मीटर, एक Train जिसके लंबाई 240 मीटर है वो 42 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। एक Train की लंबाई कितनी बताई आपने, 240 मीटर। किस स्पीड से चल रही है, क्या जी 42 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। उसी के समांतर, पटरी के समांतर एक व्यक्ति दौड़ रहा है और दौड़ने वाले उस व्यक्ति की, क्योंकि उसी दिशा में है, उसकी गति यदि 6 किलोमीटर प्रति घंटा है, उस व्यक्ति की स्पीड कितनी है, 6 किलोमीटर प्रति घंटा, और Train की कितनी स्पीड है, 42 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो बताइए उस व्यक्ति को वो Train कितने समय में पार करेगी, ये आपसे पूछा गया है। तो ये जब पूछा गया तो इसके लिए क्या करना है, देखिए बड़ा आसान सा काम है, अपने लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। कैसे करेंगे देखो, सबसे पहले आप मुझे बताओ कि इस पर्सन में दूरी क्या होगी, इस पर्सन में दूरी क्या होगी। क्या व्यक्ति की लंबाई वो 5 फीट का है कि 6 फीट का, उससे कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसकी चौड़ाई तो जीरो मान के चलते हैं, नगण्य मानते हैं अपने पास में। तो दूरी तो सिर्फ Train की लंबाई होगी, और Train की लंबाई कितनी है, 240 मीटर दूरी प्राप्त होगी। अब बताओ चाल, चाल क्या होगी? क्या जी चाल के लिए बड़ा आसान सा फंडा है, नहीं फर्क पड़ता कि वो कौन से टाइप का पर्सन है, किस भाग से क्वेश्चन उठाया है। चाल में दो ही तो बातें बताई थी बड़ी अच्छे से, अगर आमने सामने है तो जोड़ दो, एक दिशा में तो घटा दो, हमेशा हमेशा इससे नहीं फर्क पड़ता कि आपको सापेक्ष और अपेक्षित जैसा नाम ही समझ में ना आए या कंफ्यूजन हो कि क्या सापेक्ष होता है क्या अपेक्षित, कुछ नहीं करना, केवल इतना, आमने सामने तो जोड़ो, एक दिशा में है तो घटा दीजिए। अब मुझे बताइए दोनों एक दिशा में 42 की स्पीड से चल रही है Train, 6 की स्पीड से चल रहा है व्यक्ति, तो दोनों की गति को क्या करेंगे, घटाएंगे। तो 42 में से 6 घटा दिया तो रिजल्ट कितना प्राप्त हुआ, 36 किलोमीटर प्रति घंटा, 36 किलोमीटर प्रति घंटा है। अब 36 किलोमीटर प्रति घंटा को आप किलोमीटर सॉरी मीटर प्रति सेकंड में लाएंगे, और लाने के लिए आपने क्या करना है कि 36 किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में लाने के लिए 5/18 से गुणा किया, और 18 से गुणा करते कितना प्राप्त हुआ, 10 मीटर सॉरी।
क्या प्राप्त हुआ? 10 मीटर प्रति सेकंड की। आ जाते हैं, आपके पास में चाल प्राप्त होगी 10 मीटर प्रति सेकंड। क्या पूछ रहा था आपसे? समय पूछा जा रहा था। समय बताने के लिए क्या करना है? दूरी बटे चाल। दूरी कितनी है अपने पास में? 240। चाल कितनी है? 10। जीरो से जीरो कट गया, कितना प्राप्त हो गया? 24 सेकंड में उसे पार कर जाए। तो एक वो Train है, वो उस व्यक्ति को जो गतिमान है लेकिन Train की दिशा में गति कर रहा है, उसको पार करने में 24 सेकंड का समय लगेगा। अपने पास में टाइप नंबर फोर्थ, जिसमें एक Train के साथ एक गति करता हुआ व्यक्ति है जिसका पहला भाग पूरा किया। चलिए आते हैं अपने इसके दूसरे भाग पर, आंकड़े लेते हैं अपने पास फिर से इस प्रश्न पे भी। प्रश्न क्या कहता है देखिएगा, एक Train, वही लेते हैं लंबाई 240 मीटर Train की लंबाई है, जिसकी स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटा है। एक Train जिसकी स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, जिसकी लंबाई 240 मीटर है, वो इस तरफ गति कर रहा है, कर रही है सॉरी। सामने से एक व्यक्ति आता है, वो सामने से व्यक्ति उस Train की दिशा में, लेकिन उस पटरी पर नहीं है, साइड में दौड़ रहा है भाई, और उसकी स्पीड कितनी है? 12 किलोमीटर प्रति घंटा, 12 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ रहा है। बताइए वो उस व्यक्ति को Train या Train को व्यक्ति, इससे भी कंफ्यूज मत हो जाना कि जी एक पर्सन में तो Train व्यक्ति को पार करे और एक कहता है कि व्यक्ति Train को पार करे, तो क्या फर्क पड़ता है भाई, दोनों एक दूसरे को ही तो पार कर रहे हैं अपने पास में। लैंग्वेज में आपको रोकने के लिए, उलझाने के लिए ऐसा बोला जाता है, लेकिन Train व्यक्ति को पार करे, भले व्यक्ति Train को पार करे, दोनों ही केस में एक दूसरे को पार करते हैं। तो पार एक वो Train उस व्यक्ति को कितने समय में पार कर जाएगा, ये आपसे पूछा गया। तो ऐसे पर्सन को बताने के लिए आपको सबसे पहले दूरी चाहिए। बताइए इस पर्सन में दूरी क्या है, तो आप कहेंगे कि जी दूरी तो सिर्फ Train की लंबाई होती है, तो लिख दो भाई Train की लंबाई 240 मीटर। संभल के काम करो। चाल क्या होगी? क्या जी चाल दोनों आमने सामने है, आमने सामने गति होती है तो दोनों की गति को जोड़ा जाता है, तो जोड़ देते हैं अपने पास में, ये 60 और ये 12, तो कितना हो गया अपने पास में 72 किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन क्योंकि गति अपने जो 72 किलोमीटर प्रति घंटा में आया है और सामान्य जैसे मैंने कहा कि Train के बने प्रश्नों में चाल आपको मीटर प्रति सेकंड में लाना ही पड़ता है, तो 72 को मीटर प्रति सेकंड में लाएंगे तो आप क्या करेंगे, पांच बटे अठारह से अठारह से चार, पांच के कितना आ गया 20 मीटर प्रति सेकंड। 20 मीटर प्रति सेकंड आपको पास में क्या प्राप्त होगी, चाल प्राप्त होगी। अब आपसे क्या पूछा है, समय पूछा है। समय के लिए दूरी कितनी है 240, चाल आपकी मीटर प्रति सेकंड में कितनी प्राप्त हो चुकी है 20, तो आपने भाग दिया, रिजल्ट प्राप्त हुआ कितना कि जी वो 12 सेकंड में उसे पार कर दिया।
आपका टाइप नंबर फोर्थ, जब एक Train किसी गतिमान व्यक्ति को पार करें, या वो Train की दिशा में होगा या वो Train के विपरीत दिशा में होगा, तो बना टाइप नंबर फोर्थ। उम्मीद है कि आपको चीजें समझ में आ रही है और आज की क्लास के बाद में Train पे बने कोई भी प्रश्न में आपको कंफ्यूजन नहीं होगी। हम प्रैक्टिस करेंगे और अच्छे से कल की क्लास में, इसलिए आज जितना भी मैंने सिखाया है, जो भी मैंने पढ़ाया है, उनको अलग से अपनी रफ कॉपी पे नोट डाउन करो, फेयर कॉपी पे नोट डाउन करें, उन नियमों को अच्छे से लिखें। मैं इस पीडीएफ को भी मैं कोशिश करूंगा कि आपको टेलीग्राम Aimers Academy का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, उस पर मैं ये डाल दूंगा, वहां से आप इसका प्रिंट आउट निकालना चाहें या देख के आप इसे करना चाहें तो कुछ कीजिए। लेकिन अब आते हैं अपने पास में पांचवें भाग पर। पांचवें भाग में देखिएगा आप क्या करें कि जी दो Train देख रहे हैं हम, तो इसमें जी बिल्कुल बढ़िया है, दो Train देख रहे हैं, लेकिन ध्यान से जी यहाँ सिर्फ दो Train नहीं है। अब आता है एक ऐसा पर्सन जो जबरदस्त और अच्छा पर्सन है। आप अपने अनुभव में बहुत बार Train में सफर किया होगा और आप देखते हैं कि एक Train आपको बैठे हुए, आप अपनी सीट पे बैठे हैं, आप किसी प्रकार की दौड़ नहीं लगा रहे होते, एक दूसरी Train अपने को पार कर जाती है। इस केस में देखिएगा आप, आपका क्वेश्चन आएगा कि एक Train और दूसरी Train, दोनों ही Train चल रही है, दोनों Train गति कर रही है, लेकिन अब एक Train किसी दूसरी Train को पार नहीं करेगा, किसी एक Train में बैठे व्यक्ति को पार करना है, किसी एक पॉइंट को, और ऐसा व्यक्ति नहीं होता। सामान्यतः क्या कहा जाता है अपने को, क्या कोई एक गति करती हुई Train किसी दूसरी गति करने वाली Train के खिड़की के या किसी सीट की बात कर लेता है, या किसी विशेष एक छोटे से पॉइंट को उठा लेता है, या सामान्य बैठे व्यक्ति की बात की जाती है, उसको पार करने में कितना समय लेगी, तो ये बात अपने को की जाती है। तो अब की बार क्या होगा कि दो Train या दोनों एक दिशा में होगी और या दोनों Train एक दूसरे के आमने सामने होगी, लेकिन इनमें से किसी एक Train में एक व्यक्ति बैठा होगा, एक पॉइंट होगा, उस पॉइंट को पार करने में ये दूसरी Train कितना समय लेगी, ये अपने से पूछा जाता है। तो ऐसे प्रश्न को करने के लिए क्या करना है, बड़ा आसान सा तरीका है, ध्यान रखिएगा। तो चाल के लिए सबसे पहले दूरी करते हैं अपने ज्यादातर, लेकिन मैं कहूंगा इसमें पहले चाल बताओ। तो चाल के लिए आपको कोई कंफ्यूजन नहीं है कि जी कैसे नहीं है बताओ। अगर ये चाल एक किलोमीटर प्रति घंटा है और ये चाल बी किलोमीटर प्रति घंटा है, इसका भी ऐसा ही है, ये अपने पास में एक किलोमीटर प्रति घंटा है और ये बी किलोमीटर प्रति घंटा है। क्या आप नहीं जानते चाल में दो ही तो रिजल्ट होते हैं, या चाल जोड़ोगे या घटाओगे। पहले केस में हुआ तो आप क्या करोगे कि जी पहले केस में हुआ तो दोनों एक दिशा में, इसका मतलब हम एक में से दूसरी चाल को घटा देंगे, बिल्कुल बढ़िया, और आपको नई चाल प्राप्त होगी।
और इस केस में क्या होगा क्या जी, इस केस में प्राप्त करने के लिए दोनों की चाल को हम जोड़ देंगे, इस केस में दोनों की चाल जोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि दोनों चाल एक दूसरे के आमने सामने है। चाल में तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, बिल्कुल बढ़िया से करके। कंफ्यूजन है यहां पर दूरी को लेते हुए, ध्यान से रखना। आपके ऐसे प्रश्नों में दोनों Train की लंबाई आपको दी जाएगी, दोनों ही Train की लंबाई दी जाएगी और आपसे ये कहा जाएगा कि ए बी को कितने समय में पार कर जाएगी, बी ए को कितने समय में पार करेगी, लेकिन उस बैठे पॉइंट के बारे में बात करा होगा, ना कि पूरी Train को। आपका क्वेश्चन ऐसा होगा कि Train ए Train बी बैठ में बैठे किसी एक व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी, या कह देगा Train बी Train ए में बैठे किसी व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी। वो समय आपसे पूछा जाएगा, लेकिन किसी एक पॉइंट को लेके। ऐसा पर्सन जब भी आ जाता है तो आपको ध्यान रखना है कि दूरी बताने के लिए, दूरी बताने के लिए केवल और केवल एक ही Train की गति लंबाई लेंगे, केवल एक Train की लंबाई लेंगे। दूरी के लिए क्या करेंगे, केवल एक Train की लंबाई, जबकि पर्सन में तो दोनों की दी जाएगी। तो आप बोलेंगे भाई दोनों की क्यों नहीं लेंगे? उसका कारण है कि जिस Train में व्यक्ति बैठा है, जिस Train में व्यक्ति बैठा है उस Train की लंबाई कितनी है, इससे आपके पर्सन में फर्क है पड़ेगा ही नहीं। उस Train की लंबाई कभी नहीं लेंगे जिस Train में व्यक्ति बैठा है। केवल और केवल दूरी का काम कौन करेगा, वो दूसरी Train जो गति कर रही है और जो दूसरी Train इसको पार करेगी, केवल और केवल उसकी लंबाई लेंगे और काम किसका करेंगे, दूरी का। तो पहले वाले पर्सन में भी जिसमें अपने एक ही कॉमन सी बात बोल रहे हैं, वो ये बोल रहे हैं कि जिस Train के अंदर व्यक्ति बैठा होता है उस Train के लंबाई का आप आगे यूज नहीं करेंगे, ना पर्सन में पूछेगा और ना आप बताना है, लेकिन आपके पर्सन में दी जाती है ताकि आप उलझ के रह जाएं। तो चाल में कोई कंफ्यूजन नहीं कि चाल या तो जोड़ेंगे या घटाएंगे, आमने सामने तो जोड़ देंगे, एक दिशा में तो घटा देंगे। और दूरी में क्या बताया क्या दूरी केवल एक Train की लंबाई लेंगे, तो कौन से की नहीं लेंगे, क्या जिस Train में कोई एक व्यक्ति बैठा है उस Train की लंबाई को इस प्रश्न में शामिल हम नहीं करेंगे। देखते हैं कैसे, देखो दोनों पे बने अपने एक एक क्वेश्चन के माध्यम से बात करेंगे। आते हैं पहले क्वेश्चन में। देखिए पहला क्वेश्चन आपको कह रहे हैं कि ये जो Train है जिसमें व्यक्ति बैठा है, इस Train की लंबाई जो है वो 300 मीटर है और वो जो दूसरी Train जो पीछे से आ रही है इसको पार करेगी उसकी लंबाई है 240 मीटर। ये तो बात हुई ठीक। आगे बढ़िएगा, जो Train आगे चल रही है इसकी स्पीड है 72 किलोमीटर प्रति घंटा और इसको पीछे से जो कवर करते हुए आ रही है, ओवरटेक करके निकल जाएगी, उसकी स्पीड है 90 किलोमीटर प्रति।
दोबारा से बात कर रहा हूं, एक ऐसी Train जो कि बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, उसकी लंबाई 300 मीटर है, और दूसरी Train जो 90 किलोमीटर प्रति घंटा से उसके पीछे से आ रही है और उसकी लंबाई 240 मीटर है। तो हमें बताना है कि 90 किलोमीटर वाली स्पीड जो Train है वो उस व्यक्ति को कितने समय में पार कर जाएगी जो बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा वाली इस Train के अंदर है बैठा है। केवल उस एक व्यक्ति को पार करना है, Train को पार नहीं करवाना। तो बताइए जी, क्या आपको याददाश्त में अभी भी कि ऐसे पर्सन में दूरी क्या होगी? तो आप कहेंगे कि जी ऐसे पर्सन में दूरी होगी सिर्फ और सिर्फ उस Train के लंबाई, जो कि Train एक की लंबाई लेंगे, सॉरी दो में से किसी एक की लेंगे, कौन से की लेंगे क्या वो तो पता नहीं, पर छोड़ेंगे किसकी ये पता है। किसकी छोड़ना है? क्या जिसमें व्यक्ति बैठा है। अब व्यक्ति बैठा है उस Train के लंबाई का इस पर्सन में कोई रोल नहीं है। 300 को यहां से दिमाग से हटा दीजिए, चलो 300 गया तो दूरी कितनी बची? क्या जी 240। अगर यही व्यक्ति ऊपर वाले Train में बैठा होता तो किसको उड़ा देते? 240 को, रखते किसके? 300 को। तो जिस Train में बैठा उसके लंबाई नहीं लेना, बात सिर्फ इतनी सी। अब बताओ चाल क्या करना है? कि जी चाल तो दोनों एक दिशा में है, चाल दोनों एक दिशा में है और एक दिशा में है तो हमें क्या करना है? घटाना होगा। 90 में से बहत्तर घटा दिया तो कितना है? 18 किलोमीटर प्रति घंटा। पर क्योंकि दूरी मीटर में है तो चाल मीटर में पढ़ोगे तो कितना आ जाएगा? 5 मीटर प्रति सेकंड। बदलना तो आएगा ना आपको, तो आपने चाल बता दी 5 मीटर प्रति सेकंड। अब आपसे क्या पूछा था? समय पूछा था, तो समय बता दो। समय का फॉर्मूला क्या होता है? दूरी बट्टे चाल। दूरी कितनी है? 240, चाल कितनी है? 5। तो आपको क्या प्राप्त हो गया? क्या जी 48 सेकंड में पार कर दे। कितना आएगा जी? 48 सेकंड में पार कर जाएगी, क्योंकि समय सेकंड में प्राप्त होगा, चाल अपनी मीटर प्रति सेकंड है। आपका क्वेश्चन खत्म हुआ। क्या ध्यान रखा कि जी हमें दूरी केवल उस Train की लंबाई लेनी है जिसको जो पार कर रही है, और उस Train की लंबाई नहीं लेनी जिसमें व्यक्ति बैठा है। बड़ी आसान सी बात है ये तो। चाल या तो जोड़ेंगे या घटाएंगे, ये बड़े अच्छे से अब तक समझ में आ चुका है, समय आप प्राप्त करेंगे। चलिए इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन लेते हैं। अब अगर वो Train आमने सामने हो तो, अगर Train है आमने सामने हो तो उस केस में क्या करना है? देखिए अपने फिर से बात करते हैं। इस Train की लंबाई है 240 मीटर, ये चल रही है 36 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल, ये तो हुआ। दूसरी Train है उसकी लंबाई है 200 मीटर और इसकी जो स्पीड है वो है स्पीड अपने पास में चौपन किलोमीटर प्रति घंटा।
एक ट्रेन की लंबाई 240 मीटर है, दूसरे के सामने से आती ट्रेन की लंबाई 200 मीटर है। 240 वाले की स्पीड 36 किलोमीटर प्रति घंटा है और 200 वाले की स्पीड चौपन किलोमीटर प्रति घंटा है। तो मुझे ये बताइएगा कि तेज गति से चलने वाली ट्रेन धीमी गति से चलने वाले ट्रेन में बैठे किसी एक व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी, ये हमें बताना। और समय पूछा है तो आपको दो चीजें चाहिए, एक दूरी चाहिए और एक चाल चाहिए। बताओ इस पर्सन में दूरी कितनी है, तो आप कहेंगे कि जी दूरी तो एक को छोड़ना है। कौन से को छोड़ना है? कि जिस ट्रेन का पॉइंट ले लिया, चाहे वो व्यक्ति हो, खिड़की हो, सीट हो, कुछ भी हो, जिस सीट ट्रेन का कोई पॉइंट ले लिया उस ट्रेन की लंबाई का इस पर्सन में कोई रोल नहीं है। 240 तो गया, तो भाई बचा कितना? 200 मीटर। दूरी तो बनेगी 200 मीटर। चाल क्या करना है, आप कहोगे कि चाल दो ही बातें हैं, या चाल जुड़ती है या घटती है। जुड़ेगी कब? जब आमने सामने, तो ये तो आमने सामने है तो जोड़ देते हैं, चौपन और छत्तीस कितना हो गया? 90 किलोमीटर। तो आपको क्या करना था, चौपन प्लस छत्तीस बराबर कितना आ गया? 90 किलोमीटर प्रति घंटा। ये अपने पास में ये दोनों की चाल प्राप्त होगी। अब वो ये कहता है कि जी चाल आ गई, दूरी आ गई अपने पास में, अब पूछा क्या है? समय, तो समय बता देते हैं, लेकिन उससे पहले चाल को बदल दो भाई। 90 किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में पांच बटे अठारह से गुणा करोगे कितना प्राप्त होगा? 25 मीटर प्रति सेकंड, 25 मीटर प्रति सेकंड। अब आपसे क्या पूछा जा रहा है? समय। समय यानी टाइम की बात करें, समय बराबर क्या होता है जी? दूरी बटे चाल। दूरी कितनी देर की है आपको? क्या दूरी तो आई है 200 मीटर और चाल आपने कितनी बताई है? 25। भाग देंगे कितना आएगा? पच्चीस आठे दो सौ, लेकिन किस में प्राप्त होगा? सेकंड में। यही आपसे पूछा गया था और आपका रिजल्ट प्राप्त हुआ। तो आपने जो तेज गति से चलने वाली ट्रेन है वो धीमी गति से चलने वाली ट्रेन के अंदर बैठे व्यक्ति को पार करने की बात कही थी, उसे पार करेगी केवल और केवल कितने? 8 सेकंड के। तो ये थे अपने पास में अब तक के पांच अलग अलग टाइप के बने प्रश्नों को जिनको अपनों ने करना सीखा है, और उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें बड़ी अच्छे से समझ में भी आई होगी और बहुत अच्छे से आपने इनको समझा भी है और किया भी है। बहुत अच्छे से केवल ट्रेन के प्रश्नों में इतना ध्यान रखना है कि किसी भी प्रकार की कोई सिचुएशन आपके सामने रख दी जाए तो उसमें दूरी कितनी होगी, उसमें चाल कितनी होगी, दूरी में कब क्या कुछ जोड़ना है, क्या कब कुछ घटाना है, चाल कब जोड़ते हैं कब घटाते हैं, इतनी बात का अगर आप ध्यान रखें तो ट्रेन वाला प्रत्येक प्रश्न आपको गणित के सभी चैप्टर से भी आसान लगेगा। क्योंकि एक चीज तो ये कि छोटी-छोटी वैल्यू है, तीन ही चीजें पूछी जाती है, या समय पूछ ले या दूरी पूछ ले या चाल पूछ ले, इससे ज्यादा वो कुछ पूछा नहीं जाता। लेकिन आज के इस टाइप के अंदर आज जो मैंने बताया है वो सभी कॉन्सेप्ट आपके सामने आ चुके हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि किसी विशेष परिस्थिति में दूरी कितनी होगी और चाल कितनी होगी। यदि ये आज संभाल के पाए और ये आज की चीज आप समझ गए तो फिर कल आने वाले सभी प्रश्नों में आप में किसी के भी आपकी ट्रेन तो नहीं रुकेगी, बाकी का अपने को पता नहीं।
तो आप अच्छे से इस क्लास को देखिएगा, जहाँ चीज़ें नोट करने वाली अपनी कॉपी पे नोट करके रखेंगे और कल इन्हीं के साथ अपने प्रश्न लेके आएंगे। आज इतना ही, मिलते हैं अपने कल की क्लास के साथ। अगर आपको क्लास अच्छे लगे और आपको लगता है कि बहुत कुछ नया सीखने को मिला है तो यूट्यूब चैनल को अगर आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, Aimers Academy के यूट्यूब चैनल को। यदि आपको कुछ अतिरिक्त चीज़ें चाहिए है, पेड कोर्स के रूप में आना है तो कोई बड़ा प्राइस नहीं रखा मैंने। आपका junior accountant का 299 का है, आरएस का 299 का है, उसके बाद में संगणक के लिए मैंने 249 का प्राइस रख रखा है। बाकी सारे सेंट्रल गवर्नमेंट, राजस्थान गवर्नमेंट के एग्जाम के भी कोर्सेज उपलब्ध है जिनको आप ले सकते हैं। स्टडी मटेरियल मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए रख रखा है जिसको आप प्रिंट आउट करवा सकते हैं, आप अपने गैलरी में डाउनलोड करके उसका प्रिंट ले सकते हैं। सभी कोर्स वाइज मैंने आपको डाटा वहां पर उपलब्ध करवा दिया है। जल्दी मैं कोई टेस्ट सीरीज शुरू करूंगा तो उसमें भी आप जुड़ पाएंगे और उसके लिए मैं कोई बड़ा किसी प्रकार का चार्ज नहीं रखूंगा, आपके लिए निःशुल्क टेस्ट सीरीज शुरू करूंगा मैथमेटिक्स को लेते हुए। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें अपडेट करता रहता हूं। जब भी कोई नया डाटा या नई चीज़ें आपको चाहिए होती है मैं वहां पर आपको उपलब्ध करवा रहा हूँ। तो Aimers Academy के सभी प्लेटफॉर्म पर आप जुड़िएगा। मैथमेटिक्स को अच्छा करना है तो और आपके उन साथियों तक भी पहुंचाइए जो साथी अभी तक मेरे से नहीं जुड़े। क्लास को लाइक करना भूलना नहीं है, कमेंट जरूर करके बताएंगे कि क्लास कैसी लगी है अपने पास, और उसके साथ साथ अपने जो भी आपके जो साथी तैयारी करें उनको भी इस क्लास के साथ जोड़िए। धन्यवाद, मिलते हैं कल इसी पे बने नए प्रश्नों के साथ में।